बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। My name is Adeel Mahboob, I am lecturer of computer science. आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है फंक्शन के हवाले से। हम 10th class computer science का चैप्टर नंबर 5 पढ़ रहे हैं और इसमें हमने प्रीवियस वीडियोस के अंदर जो हमने इस चैप्टर के पिछले लेक्चर्स डिस्कस किए हैं उनमें हमने फंक्शन के कॉन्सेप्ट सीखे हैं। फंक्शन क्या होता है, उसके एडवांटेजेस क्या हैं, और फिर हमने देखा कि फंक्शन डेफिनेशन क्या होती है, फंक्शन प्रोटोटाइप यानी सिग्नेचर ऑफ अ फंक्शन जिसे कहते हैं वो क्या होती है। आज हमने बाकायदा अपना एक फंक्शन बनाना है और हमने देखना है कि फंक्शन को यूज़ कैसे करते हैं, फंक्शन को इस्तेमाल कैसे करते हैं प्रोग्राम के अंदर। तो पिछले जितने भी कॉन्सेप्ट्स थे वो इस लेक्चर के साथ लिंक्ड होंगे। अगर आपको प्रीवियस लेक्चर्स आते हैं, जो पिछले लेक्चर्स आपने देखे हुए हैं और उनका कॉन्सेप्ट आपके माइंड में है, तो फिर आपको इस लेक्चर की समझ आएगी। तो मैं रिकमेंड करूँगा अगर आपने इस चैप्टर के पिछले जो लेक्चर्स हैं, कोई तीन चार लेक्चर्स हुए हैं, आई थिंक चार लेक्चर हुए हैं, वो नहीं देखे तो काइंडली देख लें, कोई दस बारह मिनट के, बड़े बड़ी हद कोई दस मिनट के लेक्चर होंगे। तो उसकी playlist भी मौजूद है मेरे चैनल पे, जिसमें सारी बुक के लेक्चर्स आपको एक सीक्वेंस में मिलेंगे। तो चैप्टर नंबर 5 के लेक्चर जो हैं वो एक दफ़ा देख लें ताकि आपको आज के लेक्चर की अच्छी समझ आ सके। आज के लेक्चर सुनने के बाद, समझने के बाद आपको पता चल जाएगा कि हम अपना फंक्शन यानी यूज़र डिफाइंड फंक्शन जो हमने पढ़ा हम किस तरह से बनाते हैं। तो ध्यान से देखिएगा, एक फंक्शन मैं बनाने वाला हूँ जो कि सम करेगा दो नंबर्स का, दो नंबर्स का सम करेगा और उसको उसका जो आंसर है वो रिटर्न करेगा। ठीक है, देखिए सबसे पहले तो हम अपना एक फंक्शन बनाते हैं, उसकी डेफिनेशन लिखते हैं। अब फंक्शन डेफिनेशन आपको याद होनी चाहिए कि फंक्शन डेफिनेशन कैसे लिखते हैं। कि सबसे पहले हम फंक्शन की रिटर्न टाइप लिखते हैं कि फंक्शन रिटर्न क्या करेगा। तो मैं जो अपने फंक्शन से रिटर्न करवाना चाह रहा हूँ वो इंटीजर टाइप की वैल्यू है बिलफर्ज। तो मैं यहाँ पर सबसे पहले तो हम उसी तरह से हेडर फाइल तो हमेशा हर प्रोग्राम के शुरू में लगाते हैं ना, hash include S T D I O dot H, इसकी फ़िलहाल ज़रूरत है तो मैंने इसको लगा दिया। अब मैं अपना फंक्शन बना रहा हूँ जो कि रिटर्न करेगा कोई वैल्यू जिसकी डाटा टाइप इंटीजर होगी। फंक्शन का नाम रख रहा हूँ सम। ये मैं आपको सिमिलर एग्जांपल दे रहा हूँ क्योंकि प्रीवियस लेक्चर में हमने जब पढ़ा था डिफाइनिंग अ फंक्शन, तो उसके अंदर हमने देखा था कि फंक्शन को डिफाइन कैसे करते हैं, तो उसमें जो एग्जांपल दी थी वो यही सम वाली दी थी, तो उससे रिलेट कर रहा हूँ, अब मुकम्मल प्रोग्राम कर रहा हूँ, ठीक है, ताकि आपको समझ आ जाए अच्छी। तो सम और इसके अंदर जो हमारे पास पैरामीटर्स हैं वो दो हैं, यानी दो वैल्यूज़ इसके अंदर आएंगी इनपुट के तौर पे, ये उनको प्रोसेस करेगा यानी उनका सम करेगा और आंसर जो है यानी आउटपुट जो है वो एक रिटर्न कर देगा, जो उन वैल्यूज़ का सम बनता है एक वैल्यू रिटर्न कर देगा। तो दो वैल्यूज़ आनी है इसके अंदर, दोनों इंटीजर टाइप की हैं, तो एक वेरिएबल रख लेते हैं एक्स और दूसरा वेरिएबल रख लेते हैं वाई। इसकी बॉडी बनाई। अच्छा, यहाँ पर मैंने एक वेरिएबल लिया int z is equals to x plus y। z के अंदर इन दोनों का आंसर स्टोर कर दिया, x प्लस वाई का आंसर स्टोर कर दिया, सम हो गया। और रिटर्न क्या करना है, जिसके अंदर आंसर है, आंसर किसके अंदर है, z के अंदर, ठीक है, तो रिटर्न z कर देना। चूंकि रिटर्न क्या हो रहा है z, और z की डाटा टाइप क्या है इंटीजर, इसलिए यहाँ पर रिटर्न टाइप में मैंने इंट लिखा हुआ, ठीक हो गया। और उसके बाद ये फंक्शन की डेफिनेशन पूरी हो गई। अब मैंने आपको पहले भी बताया था, मैं फिर बता रहा हूँ, एक बात बड़ी अहम आपने याद रखनी है।
Every program of C language must have a main function. C language के अंदर जितने भी हम प्रोग्राम लिखते हैं उनका मेन function ज़रूर होना चाहिए, वो जो मेन function बनाते हैं हमेशा। तो अब मेन function तो बनाना ही है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर एक मेन function बना रहा हूँ, वॉइड मेन, ठीक है जी, और इसके अंदर दो वैल्यूज़ ले रहा हूँ, int a is equals to two, b is equals to three and c, ठीक है जी। सी को कोई वैल्यू नहीं दी, ठीक है। अच्छा, ए को वैल्यू टू दे दी है, बी की वैल्यू थ्री हो गई। इन दोनों को मैंने सम करना है बाय यूजिंग my function, जो function मैंने बनाया उसके ज़रिए से। डायरेक्ट ए प्लस बी नहीं मैं करना चाह रहा, मैं कह रहा हूँ कि function का नाम लिखूँ सम और उसके आगे ए और बी की वैल्यूज़ पास कर दूँ और वो वैल्यूज़ जो हैं वो सोल्व हो जाए खुद ब खुद। तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ c is equals to function का नाम लिख रहा हूँ सम और आगे वैल्यूज़ दे रहा हूँ ए कोमा बी। ये दो वैल्यूज़ मैंने लिख दी कि भाई इन दोनों का क्या कर दो, सम कर दो। सम हमारे function का नाम है और जो आंसर आए वो वैल्यू सी को दे दो और फिर सी की वैल्यू प्रिंट कर देंगे क्योंकि सी के अंदर सम होगा। तो मैं यहाँ लिख रहा हूँ sum is equals to percentage D और आगे सी की वैल्यू प्रिंट कर देंगे, ठीक है, ओके। अब आउटपुट भी साथ आपने देखनी है कि जब ये प्रोग्राम चलेगा तो आउटपुट क्या आएगी, ठीक है जी। एक बात बड़ी अहम आपने याद रखनी है कि जब हम प्रोग्राम लिखते हैं, हम अपने function जितने मर्जी बनाएं, जैसे हमने ये अपना function बनाया, ये function डेफिनेशन है, मेन function जो है हर प्रोग्राम में होना ज़रूरी है, ये बात मैंने पहले बताई। और दूसरी बात यह है कि मेन function सबसे पहले एग्जीक्यूट होता है, चाहे वो नीचे लिखा हो चाहे वो लास्ट पे लिखा हो। अब देखें ऊपर मैंने अपना function लिखा है, function डेफिनेशन जो मैंने खुद बनाया, लेकिन नीचे है मेन function, तो पहले इसने चलना है, इसने चलना है, बाद में उसने इसमें आना है। इसमें वो कब आता है वो भी आपने देखना है। मेन function चला, ठीक है, integer a is equals to two, a की वैल्यू टू है, b is equals to three और c को सिर्फ डिक्लेयर किया, इनिशियलाइज नहीं किया, ठीक है। नीचे आया तो लिखा हुआ है c is equals to sum a comma b। ये जो लाइन लिखी है सम, आगे ब्रैकेट में दो वैल्यूज हैं, वैल्यूज लिख दो या वेरिएबल्स लिख दो, जिन वैल्यूज को आपने सम करना है। इस प्रोसेस को कहते हैं function कॉलिंग। इसे क्या कहते हैं? Function कॉलिंग। यहाँ मेरा function कॉल हुआ। Function कॉल से क्या मुराद है? Function का नाम लिखना है और आगे वो वैल्यूज देनी है जिन वैल्यूज के ऊपर ऑपरेशन परफॉर्म करना है। वो वैल्यूज डायरेक्ट लिख दो, वेरिएबल्स लिख दो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। तो मैंने वेरिएबल्स लिखे हैं, ठीक हो गया। तो ये जो है function कॉल, जैसे ही function कॉल होता है हमारा कंपाइलर, हमारा कंट्रोल सब कुछ छोड़ देता है और डायरेक्ट वहां चले जाता है जहां पे function की डेफिनेशन पड़ी हुई है। नीचे प्रिंट एफ का function है, इसे चलाना चाहिए था उसको इसके बाद, लेकिन यहाँ function जैसे ही कॉल हुआ, function कॉल हुआ तो वो फौरन सब कुछ छोड़ के function की डेफिनेशन के अंदर आ गया, सम के नाम के function के अंदर आ गया। जब यहाँ पर आया तो उसने क्या किया, यहाँ से कौन कौन सी वैल्यू जो आ रही है, ए और बी की वैल्यू, मैंने ए और बी की वैल्यू का सम करना है, तो ए की वैल्यू आकर मिल जाएगी एक्स को और बी की वैल्यू आकर मिल जाएगी वाई को। तो ए की वैल्यू जो है वो पास हो गई एक्स को और बी की वैल्यू पास हो गई वाई को। यानी यहाँ जो function कॉलिंग में हमने वैल्यूज़ भेजी हैं, function डेफिनेशन के अंदर जो वेरिएबल्स पड़े हुए हैं उनको मिल जाएगी। तो अल्टीमेटली x की वैल्यू क्या हो गई हमारे पास, टू हो गई, और y की वैल्यू हमारे पास क्या हो गई, थ्री हो गई। उसकी क्या वजह है, क्योंकि a की वैल्यू टू थी तो टू जाके इसको मिल गया और थ्री जो है वो जाके y को मिल गया। जब वो बॉडी में आया यहाँ पर इस function को, इन वैल्यूज़ को सोल्व करने के लिए, तो लिखा हुआ है int z is equals to x plus y। X plus y का क्या मतलब है, two plus three. Two plus three किसको मिल गया, z को मिल गया। तो z की वैल्यू क्या हो गई हमारे पास, फाइव हो गई। Z की वैल्यू क्या हो गई, फाइव हो गई, क्योंकि two plus three equals to five होता है। जब z की वैल्यू फाइव हुई, नीचे आया रिटर्न। रिटर्न मैंने आपको लास्ट लेक्चर में बताया था कि रिटर्न एक कीवर्ड है जिसके ज़रिए से क्या होता है कि इसके आगे जो भी वैल्यू लिखी हो या वेरिएबल हो वो वैल्यू रिटर्न हो जाती है। कहाँ जाती है वैल्यू, function से बाहर निकलती है और वहाँ जाती है जहाँ function को कॉल किया था। जहाँ function को कॉल किया था वैल्यू उधर जानी है, ठीक है। तो z की वैल्यू एक्चुअली क्या है हमारे पास, फाइव। ये फाइव रिटर्न हुआ यहाँ से और कहाँ पे आया, जहाँ function कॉल हुआ था, यहाँ आ गया फाइव। अब इक्वल का साइन क्या करता है कि राइट साइड पे जो वैल्यू है वो लेफ्ट वाले वेरिएबल को देता है। जैसे यहाँ पे देखें लिखा हुआ है, जैसे यहाँ लिखा हुआ है ए is equal to to, तो ये टू वैल्यू असल में ए की है, ये थ्री वैल्यू असल में बी को जा रही है। तो यहाँ पे वैल्यू क्या आई है, फाइव, और फाइव किसको मिल जाएगा, सी को। तो अल्टीमेटली सी हो गया फाइव, ठीक है। तो मैसेज प्रिंट कर देगा sum is equals to, user को आउटपुट में नजर आएगा सम इज इक्वल्स टू, आगे परसेंटेज डी लगा उसकी जगह पर सी की वैल्यू प्रिंट होनी है, तो sum is equals to five, इस तरह से आंसर आ जाएगा। ये हमने अपना function बना लिया। अब हमने इस function को यहाँ पर डिफाइन कर लिया, function डेफिनेशन लिख ली। मेन function के अंदर आप यहाँ मेन function एंड ना करो, मजीद नीचे दोबारा बार बार function कॉल करो, दोबारा लिखो सम, आगे मुख्तलिफ वैल्यूज़ पास करो। हर बार जो वैल्यू आप दोगे वो यहाँ से आएगी, एक्स वाई को मिलेगी, सॉल्व होगा, आंसर वापस आ जाएगा। ये फ़ायदा होता है हमारा अपना function बनाने का कि हमने अपना function बना लिया, उसका नाम है सम, और आगे ब्रैकेट के अंदर हम उसको वैल्यूज़ दे देते हैं, वो वैल्यूज़ उसी सम होके आ जाएंगी। ये हमने अपना function बनाया है। जैसे कि डेनिस रिची ने जिसने इस language को बनाया, उसने प्रिंट एफ का function बनाया हुआ है। हम सिर्फ इसको लिखते हैं, इसकी वर्किंग खुद ही हो जाती है, वो खुद ही जानते हैं इसकी वर्किंग क्या है। क्यों? क्योंकि इसकी वर्किंग उसने सेव कर रखी है S T D I O dot H के अंदर। तो हमने अपने function की वर्किंग कहाँ रखी हुई है, वो हमने यहाँ बताई हुई है कि ये हमारे function की वर्किंग है। भाई जब हम लिखेंगे सम और आगे दो वैल्यूज़ देंगे तो उनका ये सम होना चाहिए।
ये तो छोटा सा काम था ना, हम ए प्लस बी यहाँ पर भी कर सकते थे, लेकिन ये सिर्फ कॉन्सेप्ट था समझाने के लिए। जब बड़े बड़े फंक्शंस हमने बनाने होते हैं जिनके अंदर बड़ी लेंथी प्रोसेस होता है, जिनकी डेफिनेशन बड़ी होती है, तो फिर हम एक दफ़ा उसको बना लेते हैं, नेक्स्ट टाइम सिर्फ उसका नाम यूज़ करते हैं और बार बार उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ये हमने फंक्शन के एडवांटेज में पढ़ा था, रीयूजेबिलिटी, फंक्शन को बार बार यूज़ कर सकते हैं। आप नीचे दोबारा लिखें, एक वेरिएबल और ले लें और लिखें सम इज इक्वल, आप उस वेरिएबल के इक्वल रखें, जैसे सी के इक्वल रखा हुआ है मैंने, जैसे डी है तो आप लिखें D is equals to sum, आगे वैल्यूज़ दे दें टेन कॉमा फिफ्टीन, तो टेन आके एक्स को मिल जाएगा, फिफ्टीन आके इसको मिलेगा, सम होगा वापस आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव आप प्रिंट कर दें। बार बार अपने फंक्शन को यूज़ करें, आपको प्लस करने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ सम लिखें, आगे वैल्यूज़ दे दें। अगर आप चाहते हैं तीन नंबर्स का सम हो जाए तो जब फंक्शन को डिफाइन करोगे यहाँ एक और वेरिएबल ले लो, ठीक है, यहाँ पर उसको प्लस कर दो और फिर यहाँ से जो वैल्यूज़ भेजोगे फंक्शन कॉलिंग के ज़रिए से तो तीन ही वैल्यूज़ आप पास आउट करोगे, ठीक है। तो इस प्रोसेस को कहते हैं फंक्शन कॉलिंग, ठीक है। और फंक्शन कॉलिंग का सिंटेक्स क्या होता है, name of the function and values और variables inside the parenthesis, brackets के अंदर वैल्यूज़ भेज देंगे हम, तो यहाँ से वो यहाँ आएंगी और सॉल्व होके वापस आ जाएंगी। इस तरह हम अपना फंक्शन बनाते हैं। उम्मीद है कि इसकी समझ आ गई होगी। एक और एग्जांपल जो बुक में उसने करवाई हुई है वो छोटी सी समझानी है आपको, फिर मुकम्मल इसका कॉन्सेप्ट इंशाअल्लाह ताला समझ आ जाएगा। अच्छा जी, अब दो बड़े अहम कॉन्सेप्ट्स आपने समझने हैं साथ ही इसके, कि ज़रूरी नहीं है कि फंक्शन कुछ रिटर्न करे, और ये भी ज़रूरी नहीं है कि फंक्शन के पैरामीटर्स हों, यानी फंक्शन के अंदर वैल्यूज़ आएँ और वो सॉल्व हो, ज़रूरी नहीं है। हम सिर्फ फंक्शन को कॉल भी कर सकते हैं बगैर वैल्यूज़ दिए, ठीक है। ऐसा फंक्शन फिर क्या वर्किंग कर रहा होगा, ऐसा फंक्शन कुछ सॉल्व करेगा तो जो आंसर देना है वो उसी फंक्शन के अंदर हम आंसर दे देंगे, प्रिंट हम उधर ही कर देंगे, ठीक है, उससे कुछ रिटर्न नहीं करेंगे और वो मेन फंक्शन से कोई वैल्यूज़ भी नहीं उसके अंदर आएंगी। जैसे प्रीवियस प्रोग्राम में हमने किया कि वैल्यूज़ आ रही हैं तो वो वैल्यूज़ भी नहीं आएंगी उसके अंदर। तो जब ऐसी सिचुएशन होता है, जब हम फंक्शन बनाते हैं तो रिटर्न टाइप की जगह पर लिखते हैं वॉइड। वॉइड का मतलब होता है नथिंग, कुछ भी नहीं, तो कि ये कुछ रिटर्न नहीं कर रहा, ठीक है। जब फंक्शन कुछ रिटर्न नहीं कर रहा तो उसकी रिटर्न टाइप की जगह पर हम क्या लिखते हैं, वॉइड लिखते हैं। मैंने एक फंक्शन बनाया वॉइड, फंक्शन का नाम है एफ यू एन, और चूंकि कोई आर्ग्यूमेंट्स या पैरामीटर्स नहीं है तो इसको खाली छोड़ देना आपने ब्रैकेट को, आपकी मर्जी है, आप इसके अंदर भी वॉइड लिख सकते हैं, it's totally up to you. तो मैंने फिलहाल इसे खाली छोड़ा हुआ। ये हमारे फंक्शन की डेफिनेशन है, ठीक है जी। अब हमने पढ़ा था कि सबसे पहले मेन फंक्शन चलता है, तो चलिए पहले मेन फंक्शन में आ जाते हैं, बाद में इसकी बात करते हैं। वो सबसे पहले मेन फंक्शन में आया, हेडर फाइल उस तरह से मैंने लगाई हुई है। यहाँ पर लिखा हुआ है x is equals to ten और y is equals to twenty. Okay, x की वैल्यू टेन है, y की वैल्यू ट्वेंटी है। यहाँ पर क्या हो रहा है, फंक्शन का नाम लिखा हुआ है और ब्रैकेट खाली है। What is this? This is function calling. हमने पढ़ा था कि फंक्शन का नाम और उसके आगे जो वैल्यूज़ हम पास करते हैं वो फंक्शन कॉलिंग कहलाता है। तो वैल्यूज़ तो है कोई नहीं, आर्ग्यूमेंट्स तो है नहीं, ये कोई आर्ग्यूमेंट्स ले नहीं रहा, सॉरी पैरामीटर्स इसके अंदर है नहीं, यहाँ आर्ग्यूमेंट्स नहीं है। आर्ग्यूमेंट और पैरामीटर का डिफरेंस बताऊंगा अगले लेक्चर में।
ठीक है। तो ये function जो है यहाँ पे कॉल हुआ। हमने पढ़ा जैसे function कॉल होता है वो डायरेक्ट ही function डेफिनेशन में आता है, नीचे वाली लाइनें बाद में देखता है आके, ठीक है। यहाँ से आ गया इस function के अंदर। जब यहाँ पर आया तो कुछ वैल्यू जो है वो यहाँ से नहीं लेके आया, मतलब कोई वैल्यू नहीं लेकर आया, डायरेक्ट ही यहाँ पर आ गया। जब यहाँ आया अब उसने इसको चलाना है, क्या चलाना है, लिखा हुआ है int x is equals to twenty, y is equals to ten. X की वैल्यू ट्वेंटी है और वाई की वैल्यू टेन है। अगर आप गौर करें एक्स और वाई हमने यहाँ भी लिए हुए हैं, यहाँ भी लिए हुए हैं, ठीक है। It doesn't matter, आपकी मर्जी है, आप यहाँ पे जो वेरिएबल्स हैं और इसके अंदर जो वेरिएबल्स हैं वो सेम भी ले सकते हैं, नो इशू, ठीक है। वो एक कॉन्सेप्ट है लोकल ग्लोबल वेरिएबल का, वो आपकी बुक में नहीं है, तो बहरहाल हम इन वेरिएबल्स को सेम भी रख सकते हैं। ये भी एक नया कॉन्सेप्ट आपने सीखना आज, ठीक है। तो ज़रूरी नहीं है कि डिफरेंट हो, ठीक है। तो यहाँ पे भी एक्स और वाई है, यहाँ पे भी एक्स वाई है। अच्छा, जब यहाँ पे आया तो एक्स की वैल्यू ट्वेंटी है, वाई की वैल्यू क्या है, टेन है, ठीक है। तो जब नीचे आएगा तो प्रिंट क्या करना है उसने, देखें value of x and y, value of x and y in function, यानी ये वाले function में इन एफ यू एन, यानी वो प्रिंट करेगा कि भाई value of x and y in function, ये एज it is दिखाएगा। आगे लिखा हुआ परसेंटेज डी, इसकी जगह पर वैल्यू आनी है एक्स की और इसकी जगह वैल्यू आनी है वाई की। तो एक्स की वैल्यू क्या है ट्वेंटी और वाई की वैल्यू क्या है टेन, ट्वेंटी और टेन। तो वो दिखाएगा value of x and y in function is twenty ten, ठीक हो गया। अच्छा, यहाँ जब ये function एंड होता है उसने मेन function में वापस आना ही आना है, जहाँ पे रोक के गया था उसने वहाँ वापस आना ही आना है। अगर तो हम कुछ रिटर्न कर रहे होंगे, जैसे पिछले function में हम रिटर्न कर रहे थे कोई वैल्यू, तो वो वैल्यू लेके यहाँ पर आ जाएगा। अगर रिटर्न नहीं कर रहे होंगे तो वैसे खाली हाथ ही आ जाएगा इधर, ठीक है। तो यहाँ से वो ये function एंड हुआ, यहाँ आ गया। जब इसके नीचे आया तो आगे लिखा हुआ है values of x and y in main, यानी एक्स और वाई की वैल्यू मेन function में क्या है, तो वो यहाँ पर मैसेज प्रिंट होगा value of x and y in main, कि एक्स और वाई की वैल्यू मेन में क्या है। अब एक्स की वैल्यू यहाँ प्रिंट होनी है और वाई की वैल्यू यहाँ पर प्रिंट होनी है इसकी जगह पर। तो यहाँ पर एक्स और वाई की वैल्यू टेन और ट्वेंटी है, तो वो दिखा देगा टेन और ट्वेंटी, ठीक है। तो इस प्रोग्राम का कॉन्सेप्ट सिर्फ ये था कि यहाँ पर जो वेरिएबल्स हैं और यहाँ वेरिएबल्स हैं बहुत can be same, वो सेम भी हो सकते हैं, और function कुछ रिटर्न भी नहीं कर सकता, ज़रूरी नहीं कि function हमेशा रिटर्न करे, और आर्ग्यूमेंट्स के बगैर भी function हो सकता है। उम्मीद है कि इसकी समझ आ गई होगी। मैं एक दो एग्जांपल्स इसकी मज़ीद करवा दूंगा एक्सरसाइज के प्रोग्राम्स के ज़रिए से, तो मज़ीद अच्छी समझ आ जाएगी। कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट सेक्शन में पूछिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।